नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 4 सितंबर 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर, वार के स्वामी बुद्धदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज बुधवार है, भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की आज षष्ठी तिथि है, जो कि रात्रि में नौ बजकर के पचपन मिनट तक है और इसके पश्चात सप्तमी तिथि है। विशाखा नक्षत्र है, इंद्रयोग एवं कौलव करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज तुला राशि में रात्रि में दस बजकर के पंद्रह मिनट तक और इसके पश्चात वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। आज राहु काल का समय दोपहर में बारह बजे से लेकर दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया कार्य राहु काल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज सर्वार्थ सिद्धि योग एवं अमृत सिद्धि योग पूरे दिन है। आज षष्ठी तिथि है, भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि। बड़ी अद्भुत महिमा है इस तिथि की। नौ दंपतियों को लेकर को के लिए जो नौ विवाहित हैं। आज दिव्य महाप्रयोग में एक बड़ी ही दिव्य जानकारी आप लोगों को देने जा रहा हूं। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं मंगल, बुध, सूर्य और शुक्र सिंह राशि में ये चार ग्रह युति बनाकर संचरण कर रहे हैं, तो चंद्रमा नीचाभिलाषी होकर तुला राशि में संचरण कर रहे हैं। आज रात्रि में ये गुरु के साथ युति बना लेंगे और गज केसरी योग का निर्माण कर देंगे। और वहीं शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर वक्री होकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर चलते हैं, जो कि एक जानकारी है और बड़ी ही अद्भुत जानकारी है।
वाराणसी में भदैनी में एक कुंड है, जिस कुंड का नाम है लोलार्क कुंड। आज भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को वहां अपार जन, जन सैलाब एकत्रित होता है। और ये जनसमूह किनका, तो उन नौ दंपतियों का जिनको संतति नहीं है या जो किसी भी प्रकार के चर्म रोग से ग्रसित हैं। प्रिय दर्शकों, इस कुंड की महिमा अपरंपार है। भगवान सूर्य का ये कुंड है। कहा जाता है कि भगवान सूर्य का एक, उनके रथ का एक चक्का भी इसी कुंड के आसपास या यहीं पर गिरा। कुएं के समान है। जो लोग देखे हैं इस कुंड को वो देख जानते हैं कि तीन तरफ से उसमें सीढ़ियां बनी हुई हैं और बीच में कुएं के जितना जगह है उसमें। और आज इस षष्ठी तिथि पर लगभग डेढ़ से दो लाख लोग यहां पर स्नान करेंगे। आज से लगभग चार पांच वर्ष पूर्व की स्थिति बिल्कुल अलग थी। आप प्रातःकाल अगर चले जाएं, मैं खुद अपनी बात कर रहा हूं, तो तीन साढ़े तीन बजे जाकर के षष्ठी तिथि को आराम से नहा लेते थे। दिन में भीड़ होता था, भीड़ होती थी लेकिन इतनी नहीं। लेकिन जनश्रुति और लोगों को जब फायदा होने लगा, सफलता मिलने लगी, तो ये जन सैलाब बढ़ने लगा। लोल अर्थात तेजस्वी, चंचल, आग के समान, और अर्क कहते हैं भगवान सूर्य को। भगवान सूर्य के समान चंचल, तेजस्वी, संतति की चाह रखने वाले नौ दंपत्ति आज के दिन इस कुंड में जाकर के स्नान करते हैं, अपना वस्त्र वहीं पर त्याग कर देते हैं। और साथ ही साथ अब परंपरा में कुछ लोग एक फल का भी त्याग वहीं पर कर देते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि फल त्याग किया जाए, लेकिन हां, स्नान का बड़ा ही महत्व है। विशेषकर वो लोग जो संतान प्राप्ति के लिए प्रयत्न करते करते अब उनको लगता है कि वो थक गए हैं। निसंदेह मैं आपको बता दूं कि जो भीड़ वहां पर लगती है उसमें पार पाना आसान नहीं, लेकिन अगर आप वहां पहुंच जाएं तब आपको पता चलेगा इस अद्भुत स्थल की महिमा। अद्भुत है वो स्थल और अद्भुत है उसकी महिमा।
दिव्य महाप्रयोग में आज मैंने आप सबों को लोलार्क कुंड की जानकारी दी। वाराणसी में ऐसे कई और भी कुंड हैं जहां केवल स्नान कर लेने भर मात्र से आपकी कई समस्याएं दूर हो जाती हैं। और केवल ये किंवदंती नहीं है, दंत कथा नहीं है, ये प्रमाण आप स्वयं दे सकते हैं वहां जाकर के। ऐसे जगहों पर स्नान करके स्वतः आप प्रमाण दे सकते हैं। इसको प्रमाण की आवश्यकता नहीं कि मैं कोई कहानी बताऊं कि इस कारण या उनसे सुना, ना, आप जाइए और आप प्रमाण पाएंगे। तो अगर आप इस तरह की किसी भी परेशानी से जूझ रहे हैं, विशेषकर संतान अथवा चर्म रोग से, तो अगर दूर हैं तब तो बात ही नहीं, लेकिन करीब हैं तो आप इस कुंड में स्नान हेतु अवश्य जाइए। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं। आज पूरे दिन सप्तम में ही रहेंगे और रात्रि में दस बजकर के पंद्रह मिनट के बाद राशि परिवर्तन करके अष्टम स्थान में हो जाएंगे। हालांकि अष्टम में भी गुरु के साथ गजकेसरी योग का निर्माण करेंगे, लेकिन तब तक के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया कहा जाएगा। आज जो भी आपके काम हैं, जितना कार्य आपको करना है, क्या क्या करना है, सबकी एक लिस्ट तैयार कर लीजिए। ये आपके लिए सहयोगी होगा, इससे सहूलियत होगी और आप सारे काम आसानी से कर लेंगे। आज पार्टनर के सहयोग से, हो सकता है वो प्रेम पार्टनर हो, जीवन साथी हो या व्यापारिक पार्टनर हो, कोई भी हो, पार्टनर के सहयोग से आपके सारे काम समय से पहले ही पूर्ण हो जाएंगे। पैसों के मामले में अगर देखा जाए तो कोई कदम बढ़ाने की अगर इच्छा है तो कदम जरूर बढ़ाइए, लेकिन कैसे, पहले जांच लीजिए, आंख बंद करके नहीं। भाग्य का साथ अवश्य प्राप्त होगा और अगर आप नौकरी पेशा हैं तो दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर आज थोड़ा काम ज्यादा आपके लिए रहेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आसानी से आपके सारे कार्य पूर्ण हो जाएंगे। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए व्यापार में बहुत बढ़िया है। व्यापार में अचानक तेजी आ सकती है जिससे लाभ होगा आपको, नई डील होने की संभावना है। और पूर्व में अगर ऋण आपने लिया है तो मुक्ति मिलने की संभावना है या ऋण से मुक्ति के क्षेत्र में आपके कदम बढ़ जाएंगे। आज आप किसी से भी जिद करके अपनी कोई चाहत पूरी नहीं करा सकते, फलतः जिद ना करें। जीवन साथी से सहयोग मिलने वाला है आज पूरी तरह से। और प्रेम संबंधों की बात करूं तो प्रेमी से उपहार की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो समय सामान्य है। अपने साथ पढ़ने वाले जो आपके मित्र हैं उनसे सहयोग लीजिए, उनसे सहयोग लीजिए। जरूरत पड़ने पर झुकना आना चाहिए, अपने आप को लचीला बनाइए। लचीला होने से सफलता में वृद्धि हो जाती है। और बात अगर आपके सेहत की करूं तो सेहत आज आपकी ठीक है। जीवन साथी की सेहत में अगर कोई कमी है तो जरा सावधान रहिएगा, जीवन साथी की सेहत में परेशानी आ सकती है। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो आज बड़ा धन लाभ हो सकता है। निवेश किसी जानकार की राय लेकर के करिएगा और निवेश के लिए आज नौ बजकर के सत्तावन मिनट से दस बजकर के बाईस मिनट के बीच का समय चुनिए। आज हनुमान चालीसा का पाठ आपके लिए बहुत लकी साबित होगा, फायदेमंद होगा। अतः हो सके तो कम से कम तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर आपके लिए आज नीला है। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले आपको शांति से एक बार बैठकर के विचार कर लेना चाहिए और हो सके तो किसी करीबी मित्र से, दोस्त से, जीवन साथी से बात कर लेनी चाहिए। इससे क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा तनाव आप ले रहे हैं, समस्या अपने माथे पर लेकर के घूम रहे हैं, उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। आज आपके सोचे हुए सारे कार्य पूर्ण हो जाएंगे। नौकरी पेशा है तो दिन बहुत बढ़िया है। नौकरी में अतिरिक्त जिम्मेवारी के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। अतिरिक्त जिम्मेवारी आपके ऊपर बढ़ जाएगी, परंतु इसका लाभ भी मिलेगा। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो आज एक्स्ट्रा इनकम की स्थिति बन रही है, यानी टेबल के नीचे से भी आपको धन प्राप्त हो सकता है, पर सावधान रहिएगा, कोई ना कोई चुगलखोर जो आपके आसपास हो आपकी चुगली कर देगा आपके ऊपर के अधिकारियों से, और हो सकता है आप कहीं फंस न जाएं, परेशान न हो जाएं। नौकरी के लिए अगर आप प्रयासरत हैं तो प्रयास बढ़ा दीजिए, क्योंकि आज आपका यह प्रयास आपको सफलता दिलाने वाला है। व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन अच्छा है, व्यापार में सफलता मिलेगी, व्यापार को लेकर के यात्रा भी करनी पड़ सकती है। और आज आपको जल्दबाजी में कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए, क्योंकि जल्दबाजी में कोई भी फैसला लेते हैं तो आपको उसका नुकसान होगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता आज बनी रहेगी पूरे दिन। और बात अगर प्रेम संबंधों की करूं तो पार्टनर का मिजाज बिल्कुल बढ़िया है, अनुकूल है आपके। और विद्यार्थी वर्ग की बात कर ली जाए, समय बहुत अच्छा है, सहयोग मिलेगा, आगे बढ़ते चले जाइए बिना रुके। सेहत की बात करें तो रक्त से संबंधित विकार, परेशानी, समस्या आज आपको हो सकती है। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो जरा सावधान रहिए, क्योंकि आज आपसे गलती हो सकती है। अतः किसी विशेषज्ञ की राय लेकर के निवेश करिए और निवेश के लिए नौ बजकर के बाईस मिनट से दस बजे के बीच का समय चुनिए। आज घर के करीब किसी भी मंदिर में जाकर के कुछ दान करिए, धन दान करिए या कुछ सामान दान करिए, अन्न दान करिए। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। बात मिथुन राशि की कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है?
शुभ सूचना है आपके लिए, खुशखबरी है आपके लिए। ये धन से भी संबंधित हो सकती है और जन से भी, यानी संतान की ओर से भी, और धन लाभ तो खैर होने ही वाला है। भाग्य आज आपके इर्द गिर्द ही घूमते रहेगा। भाग्य का साथ भरपूर मिलने वाला है। कार्यक्षेत्र में अपनी महत्वाकांक्षा पूरी करने के लिए अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं, हर संभव प्रयत्न कर रहे हैं, तो आपको निश्चिंत रहना चाहिए। सफलता आपको अवश्य मिलेगी। कार्यस्थल पर सुखद वातावरण रहने वाला है आज का। साथ के जो लोग हैं उनका भरपूर सहयोग मिलेगा। व्यापार के व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज बढ़िया धन लाभ होने वाला है आपके लिए, और अगर आप साझेदारी में व्यापार करते हैं तो बड़ा फायदा मिलेगा। आज जरूरत से ज्यादा बोलने से बचिए। और आज प्रेम संबंधों की बात करूं तो पार्टनर के बिना कहे, पार्टनर के दिल की बात अगर आप समझ लिए तो समझ लीजिए कि प्रेम संबंध एक स्टेप और ऊपर बढ़ जाएगा, यानी प्रेम संबंध और मजबूत और मधुर हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो प्रतियोगिता में आज सफलता मिल सकती है आपको। मेहनत करिए, आगे बढ़ते चले जाइए, रुकने की आवश्यकता नहीं। सेहत की बात कर लें तो पेट से संबंधित परेशानी, एसिडिटी की शिकायत आज आपको हो सकती है। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो भाग्य का साथ मिलेगा, बड़ा धन लाभ हो सकता है। दस बज करके नौ मिनट से आज साढ़े दस बजे के बीच कभी भी निवेश करिए। किसी गरीब को या गरीब व्यक्ति को, रिक्शा चलाने वाले को, ऑटो, ऑटो चलाने वाले को या कोई और फल का दान करिए, आज लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज नारंगी है। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? लोग आज आपसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। पैसों के मामले में विचार करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। परिवार के साथ कहीं घूमने का प्रोग्राम बनाइए, हो सके तो छुट्टी का समय है, अगर आपके आसपास गणेश जी की आराधना चल रही है तो गणेश जी का दर्शन करने चले जाइए। कार्यस्थल पर अगर आपकी छुट्टी नहीं है, क्योंकि मुंबई इत्यादि जगहों में छुट्टी रहती है, लेकिन जहां छुट्टी नहीं है, महाराष्ट्र में तो छुट्टी ही होती है, लेकिन जहां छुट्टी नहीं है वहां काम होगा, तो कार्यस्थल पर जरूरत हो तो अपने मन की और अपने हित की बात कहने में जरा भी संकोच मत करिए, क्योंकि एकाम लज्जा परित्यज्य सर्वत्र विजयी भवेत। लज्जा और संकोच इंसान को पीछे की ओर खींच देता है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार से संबंधित अगर कोई कानूनी मसला है, कोई विवाद है, तो उसका निपटारा जल्द होने वाला है। व्यापार में जीवन साथी की सलाह आपके लिए बेहद फायदेमंद होने वाली है। और आज पारिवारिक जीवन और कार्यस्थल दोनों को एक में मत जोड़िए।
पारिवारिक समस्याओं को कार्यस्थल पर मत ले जाइए और कार्यस्थल की समस्याओं को पारिवारिक जीवन में शामिल मत करिए। इससे क्या होगा, अगर घर में कोई कलह है और जाकर के आप कार्यस्थल पर उस कलह को लेकर के परेशान होते हैं, औरों को परेशान करते हैं, आपका दिन खराब होगा, काम खराब होगा। और घर से बाहर की समस्या घर में लेकर के आते हैं, आप जानते ही हैं क्या होगा। लव लाइफ की बात करूं तो लव लाइफ के लिए आज का दिन थोड़ा उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है, बहुत बढ़िया नहीं कह सकते, परंतु जीवन साथी से आज संबंध बढ़िया रहेगा। आपको अपना व्यवहार जीवन साथी के साथ बढ़िया रखना होगा, दाम्पत्य जीवन मधुर होगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज आपका मन पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगेगा, एक्स्ट्रा एक्टिविटी में समय बीतने वाला है। और सेहत की बात कर लूं तो सेहत को लेकर के तनिक भी लापरवाही मत करिए, नहीं तो कोई बड़ा रोग आपको परेशान कर सकता है। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो बड़ा धन लाभ हो सकता है और बड़ा धन लाभ चाहते हैं तो इसके लिए आज आपको 11 बजे से लेकर 11:30 बजे के बीच निवेश करना चाहिए। आज गणेश जी के मंदिर में चले जाइए और वहीं पर बैठकर ओम गंगणपतये नमः इस मंत्र का कम से कम 11 माला, अगर समय है, नहीं है तो 11 बार ही कर लीजिए, पर करिए। फिर देखिए केवल दिन ही नहीं सप्ताह बढ़िया हो जाएगा। लकी अंक आपके लिए 4 है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? पराक्रम भावस्थ गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपसे खूब भरपूर मेहनत करवाएंगे। जो भी पुरानी समस्याएं हैं आपके मेहनत से समाप्त हो जाएंगी, बड़ा फायदा मिलने का संयोग बन जाएगा। सोचा हुआ काम आज आपका पूरा हो जाएगा। नई नौकरी या प्रमोशन के लिए अच्छे ऑफर भी आज आपको मिल सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है। जायदाद से संबंधित समस्या का समाधान होता दिखाई पड़ रहा है और किसी से बिना सोचे समझे अपने मन की बात अगर शेयर करते हैं तो आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। लव लाइफ की बात करूं तो आज संबंधों में तनाव की संभावना है और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन आज बिल्कुल सुखद है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, दिन आपके लिए अच्छा है, सफलता मिलने वाली है। और सेहत की बात कर ली जाए तो आज आपकी सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो भाग्य का साथ मिलेगा। निवेश के लिए आज 9 बजे से लेकर नौ बजकर के सत्तावन मिनट के बीच का समय चुनिए और हनुमान जी के मंदिर में चले जाइए और हनुमान जी को तुलसी की माला अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आज 9 है और लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज जो काम करने की आपने सोच रखी है वो आज ही कर दीजिए। काल करे सो आज कर, कल पर मत टालिए। परिस्थितियां बिल्कुल आपके पक्ष में हैं, उसका लाभ उठाना होगा आपको। कार्यस्थल पर आज आपकी विनम्रता मधुर वाणी, औरों के प्रति सहयोग का रवैया ही सफल बना करके रखेगा, लाभ दिलाने वाला होगा। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन लाभदायी है और नौकरी पेशा हैं आप तो उच्चाधिकारी आज आपसे अवश्य प्रभावित होंगे। वाणी से आज कुछ जरूरी काम आप निकलवा लेंगे, यानी बात बोल करके, मधुर बात बोल करके अपने काम करा लेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो कोई नई योजना यदि आपके दिमाग में उपज रही है तो उस पर काम करिए, उस पर ध्यान दीजिए, उसकी अनदेखी मत करिए। आज आपको धन लाभ होगा और आज बिना सोचे समझे अगर बोले तो बाद में पछताएंगे, अतः ऐसी गलती मत करिए। लव लाइफ की बात करूं तो आज लव पार्टनर से आपको सहयोग और पैसा दोनों मिलेगा। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन पूर्णतः मधुर रहने वाला है। पूर्व से आ रही अगर कोई समस्या है, मतभेद है परिवार के कारण, तो वो आज दूर हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। नई ऊंचाइयों को छुएंगे आप। योजनाबद्ध ढंग से पहले योजना बनाइए कि कब क्या कैसे कितना पढ़ना है और उसी ढंग से पढ़ाई करिए, सफलता मिलेगी। धन संबंधी मामलों में विशेषकर अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो आपको लाभ मिलने वाला है। इस लाभ के लिए आप तैयार रहिए। पुराना रोग आज आपको फिर से परेशान कर सकता है, जरा सावधान रहिए। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो जरा सोच समझ करके निवेश करिएगा। निवेश के लिए आज नौ बज करके इक्कीस मिनट से दस बजे के बीच का समय चुनिए। शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? सकारात्मक विचारधारा अगर आपके पास यह है तो बस सकारात्मक विचारधारा बना करके कदम आगे बढ़ाते चले जाइए। एक एक करके कदम आगे बढ़ाइए, रास्ता अपने आप साफ होता चला जाएगा। जहां पर आपको मार्ग दिखाई नहीं पड़ रहा है वहां रास्ता साफ है बिल्कुल, बस कदम आप आगे बढ़ाइए, सफलता मिलने का योग है। नौकरी में है तो सकारात्मक विचार बना करके चलिए, फिर देखिए हर तरफ से आपको सफलता मिलेगी। नए रास्तों की तलाश अब आपको आज तेज कर देनी है। और व्यवसायी वर्ग की बात करूं तो दिन अच्छा है, रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है और आज आपको आर्थिक लाभ भी होगा। किसी मामले में जरूरत से ज्यादा जल्दबाजी या उतावलापन आपको मुश्किलों में डालेगी, सो जरा सावधान रहिएगा। और आज अपने प्रेमी पार्टनर को समय दीजिए, उनकी भावनाओं को समझिए, अन्यथा प्रेम संबंध टूटने की तरफ बढ़ रहा है। दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य है। अगर पूर्व से मतभेद है तो वो वैसे ही रह जाएगा, बदलाव संभव नहीं है। और अगर मतभेद नहीं है, सब कुछ ठीक चल रहा है तो बढ़िया चलेगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो समय सामान्य है।
आज नए साथी आपके बनेंगे। और सेहत की बात कर ली जाए तो आज आपको अपनी सेहत पर ध्यान देनी चाहिए। पेट दर्द की शिकायत और भी कुछ छोटे मोटे रोग आज आपको हो सकते हैं। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो लापरवाही मत करिएगा, बड़ा धनागमन हो सकता है। बारह बजकर के नौ मिनट से साढ़े बारह बजे के बीच का समय किसी जरूरतमंद को भरपेट भोजन कराइए। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। बात वृश्चिक राशि की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज का दिन आपके लिए बेहद सामान्य रहने वाला है। कोई बड़ी समस्या अपने आप ही देखते देखते सुलझ जाएगी। कार्यस्थल पर अपनी प्रतिभा दिखाने का भरपूर अवसर आपको प्राप्त होगा। मौके का लाभ उठाइए। छोटी छोटी तो रुकावटें आती ही रहेंगी जीवन भर, पर आप उनका सामना आसानी से कर लेंगे। सो कदम बढ़ाते चलिए। आने वाले दिनों में आपके लिए बेहतर समय आ रहा है। समय आज के बाद ही आपको बढ़िया मिल जाएगा। बस सावधानी पूर्वक कदम बढ़ाइए। व्यापारी वर्ग की बात करें तो आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहती नहीं दिखाई पड़ रही है। बस अपने काम में किसी भी प्रकार की लापरवाही मत करिएगा। छोटी मोटी यात्राएं होंगी जो सुखद नहीं कही जा सकती। और आज किसी को पैसा अगर उधार दिया तो बार बार कहता हूं, बुधवार को दिया पैसा कभी नहीं लौटता। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। और जीवन साथी की बात करूं तो सहयोग और प्रेम दोनों प्राप्त होने वाला है। कम मेहनत में भी अच्छी सफलता मिलेगी। विद्यार्थी वर्ग की बात कर रहा हूं मैं तो, अगर आप विद्यार्थी हैं तो कम मेहनत में भी सफलता मिल जाएगी और आज आपको आपके दोस्तों का साथ मिलेगा। सेहत की बात करूं तो पेट के जो नीचे का हिस्सा है उसमें कहीं दर्द हो सकता है या कोई रोग पकड़ में आ सकता है, जरा सावधान रहिएगा। शेयर मार्केट में निवेश करना आज खतरे से खाली नहीं है, निवेश मत करिए, जरूरी है, बहुत समझते हैं, मजबूरी है तो अपनी परिस्थितियों को समझिएगा। और दो बज करके बाईस मिनट से दो बज करके सैंतालीस मिनट के बीच निवेश करिए। आज बेसन का लड्डू लेकर के गणेश जी के मंदिर में पहुंच जाइए, उनको भोग लगाइए, पाइए, लोगों में बांटिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। धनु राशि, धनु राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो आज दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। विशेषकर पूर्वार्ध का जो समय है आज, वो विशेष धन लाभ कराने वाला होगा। महत्वपूर्ण फैसला लेना चाहते हैं कोई तो उसे आज लीजिए, कल पर मत टालिए। और किसी मित्र की मदद से आपके करियर में अगर कोई समस्या चल रही है तो उसका समाधान हो जाएगा। नौकरी के लिए अगर कहीं आज इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो सफलता अवश्यम भावी है, सफलता अवश्य मिलेगी। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं तो व्यापार में सफलता मिलेगी, धन लाभ होगा, आपके इनकम में वृद्धि होगी। और पूर्व से चली आ रही अगर कोई समस्या है तो आज आपको उसका हल मिल जाएगा। आज बाहर का भोजन बिल्कुल नहीं करना है, ये बात नोट करके रखिए। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो बिल्कुल सुखद रहने वाला है दाम्पत्य जीवन, संबंध मधुर रहने वाला है। हालांकि ससुराल पक्ष से आज कोई ना कोई बुरी खबर मिल सकती है आपको, जरा सावधान रहिए। और प्रेम संबंधों की बात करूं तो कोई पुरानी बात को लेकर के संबंधों में तनाव उत्पन्न होगा। अगर आप बुद्धिमान हैं तो इस परिस्थिति को भांप लीजिए और भांप कर पहले ही इसे अपने कंट्रोल में ले लीजिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आलस्य और थकान से आज आप परेशान हो सकते हैं। और बात अगर आपके सेहत की करूं तो सेहत में महत्वपूर्ण सुधार होगा। आज शेयर मार्केट में निवेश करना बेहद खास होगा, लाभ मिलेगा। निवेश के लिए आज दस बज करके सत्तावन मिनट से साढ़े दस बजे, साढ़े ग्यारह बजे के बीच का समय चुनिए। लकी अंक आपके लिए एक है और लकी कलर काला है। आज अपनी पत्नी को उपहार स्वरूप कुछ भी दीजिए जो आपको अच्छा लगे, उपहार में पत्नी को दीजिए, लाभ मिलेगा। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आपकी सफलता का स्तर बाकी लोगों की तुलना में ऊपर रहने वाला है। इनकम फायदे की स्थिति बनी हुई है। सोचे हुए जितने भी काम हैं या जो भी अधूरे काम हैं सब पूरे हो जाएंगे। नौकरी, व्यापार और परिवार, आज सब में आप तालमेल और बेहतर ढंग का तालमेल बिठा करके रखेंगे। कार्यस्थल पर भी अगर देखा जाए तो अधिकारियों का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। कोई अतिरिक्त जिम्मेवारी भी मिल जाएगी। हालांकि ये भारी पड़ेगा आपके लिए, काम की अधिकता हो जाएगी इसके चलते, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। विशेषकर पैसों से संबंधित अगर कोई मामला है जो उलझा हुआ है तो आज उसे दिशा मिलनी शुरू हो जाएगी अगर आप प्रयत्न करें। आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो लाभ के नए रास्ते बनेंगे, रास्ते बनेंगे, धनागमन नहीं रास्ता बनेगा। आज कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा, वैसे तो कभी नहीं करना चाहिए। पार्टनर से, लव पार्टनर से आज वाद विवाद, विवाद विवाद हो सकता है, मानसिक कष्ट इससे बढ़ेगा आपको। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो बड़ा सुखद रहने वाला है दाम्पत्य जीवन। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, दिन आज आपके लिए बहुत अच्छा है। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए विशेष बढ़िया है दिन आज का। और बात अगर आपके सेहत की कर ली जाए तो कोई ना कोई चिंता आज आपको परेशान करती रहेगी। वैसे सेहत को लेकर के कोई बहुत घबराने की आवश्यकता नहीं है। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो निवेश के लिए आज साढ़े नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच कभी भी अच्छी परिस्थिति दिखाई पड़े निवेश कर लीजिए। आज पक्षियों को दाना डालिए, जो भी हो लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज आठ है और लकी कलर आपके लिए आज हरा रहने वाला है। बात कुंभ राशि की कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? भाग्य का साथ आपको मिलने जा रहा है। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। आज धन लाभ का नया जरिया प्राप्त होगा। पार्ट टाइम जॉब के लिए अगर प्रयास कर रहे हैं तो भाग्य का साथ मिलेगा और काम आपका बन जाएगा। सफलता अवश्यम भावी है। कार्यस्थल पर जल्दबाजी में कोई काम मत करिएगा, नहीं तो बॉस की नजरों से गिर जाएंगे। और आज अपने व्यवहार में संतुलन बना करके रखिएगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार अच्छा चलने वाला है। धन आगमन की संभावना बन रही है, धन लाभ के संयोग बन रहे हैं। और आज कार्यस्थल पर बेवजह क्रोध मत करिए और वजह भी हो तो भी क्रोध मत करिए। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। प्रेम संबंध मजबूत होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की करूं तो मेहनत से सफलता अवश्य मिलेगी, बस धैर्य बनाकर मेहनत करते रहिए। शारीरिक परेशानियां भी आज आपको रह सकती हैं, सो सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिएगा। विशेष करके पेट से संबंधित परेशानी आपको परेशान कर सकती है। शेयर मार्केट में निवेश करते समय भाग्य का साथ मिल जाएगा। अतः दस बजकर के तिरपन मिनट से ग्यारह बजकर के सत्रह मिनट के बीच का जो समय है आपके लिए आज विशेष फायदेमंद है। किसी मजबूर व्यक्ति की मदद कर दीजिए, काम बन जाएगा। लकी अंक आपके लिए सात है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। मीन राशि, मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? अपनी दिनचर्या में कुछ ना कुछ बदलाव लाने की कोशिश आप अवश्य करेंगे और यह अच्छा रहेगा। हो सके तो परिवार के साथ कहीं घूमने के लिए जाइए। कार्यस्थल पर आज पूरी ईमानदारी रखिएगा तथा संयम से काम लीजिएगा, यही आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाला है। शाम तक स्थितियों में बदलाव होता दिखाई पड़ रहा है, सब कुछ बदल जाएगा। स्थायी संपत्ति खरीदने में तनिक भी जल्दबाजी मत करिए, नुकसान होगा। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं, दिन आज आपका बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। नए व्यापार की शुरुआत अगर करना चाहते हैं तो अभी रुकिए, बिना सोचे समझे कोई बात किसी से मत कहिए। और लव लाइफ की बात करूं तो लव लाइफ के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है, थोड़ी नोकझोंक होगी। जीवन साथी से भी मतभेद की संभावना है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत थोड़ी ज्यादा है और उसके अनुपात में सफलता थोड़ी कम। सेहत की बात करूं तो सेहत के मामले में भी आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है। कोई पुराना रोग जो कमर से नीचे का हो आपको परेशान कर सकता है। और बात अगर शेयर मार्केट की करूं तो शेयर मार्केट में निवेश करना आकस्मिक धन लाभ भी करा सकता है और आकस्मिक नुकसान भी। सो परिस्थितियों को देखते हुए निवेश करिए। साढ़े नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच जो भी अच्छा समय आपको लगे निवेश कर दीजिए। आज मां का आशीर्वाद लेकर घर से बाहर निकलिए, हर काम बनेंगे। लकी अंक आपके लिए नौ और लकी कलर आपके लिए आज लाइट ब्लू है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।